जब बातें समझ से परे हो, जब प्रश्नों के उत्तर मौन हो, जब परिस्थितियां विपरीत हो, तब घबराकर गलत निर्णय लेने से अच्छा है थोड़ा सब्र करें। धीरज के साथ बुरे वक्त के गुजरने का इंतजार करें। याद रखें, समय सब उलझनों को सुलझा देता है। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal Shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 5 जुलाई के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही साथ आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख 5 जुलाई 2022 है, दिन मंगलवार का है। आज के विशेष उपाय में कौन से हैं कुंडली में बनने वाले 10 दोष और क्या है उनके उपाय, ये इस एपिसोड के अंत में आपको बतलाऊंगा। पंचांग की बात करते हुए आगे बढ़ते हैं। संवत दो हज़ार उन्यासी यानी कि 2079 का आषाढ़ शुक्ल पक्ष चल रहा है। षष्ठी तिथि है शाम के सात बज के अट्ठाईस मिनट तक, जिसके बाद में सप्तमी तिथि आरंभ होगी। पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा सुबह के साढ़े दस बजे तक, उसके बाद में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र आरंभ होगा। सिंह राशि का चंद्रमा रहने वाला है आज के दिन दोपहर में चार बज के इक्यावन मिनट यानी कि लगभग पांच बजे तक। तो ऐसे में जो भी आज प्रेडिक्शंस किए जाएंगे वो सभी सिंह राशि के चंद्रमा को ही बेसिस मानते हुए किए जाने वाले हैं। फिर बात आती है राहुकाल समय की। तो यहां पे आपको एक चीज मैं क्लैरिफाई कर देता हूं, जो भी भारत के बाहर इस एपिसोड को देख रहे हैं आप सबको ये समझ में यहाँ पे ज़्यादा आना चाहिए कि जो राहुकाल का समय है यहाँ पे जो मैं आपको एपिसोड में बता रहा हूँ ये इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार कैलकुलेटेड है। आप मान लीजिए टोरंटो में रहते हैं, न्यूयॉर्क में रहते हैं, मैनहट्टन में रहते हैं, डर्बन सिटी में रहते हैं, तो ऐसे समय में जो राहुकाल का समय है आपको स्वयं के लिए कैलकुलेट करना पड़ेगा। और उसके लिए यहाँ पे आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि इसी चैनल पे एक पर्टिकुलर वीडियो मैंने बना करके डाला हुआ है, जिसको देख करके आप यहाँ पे खुद के लिए कैलकुलेशन कर सकते हैं। हर वार के अनुसार राहुकाल का समय होता है, तो ऐसे में अगर सिर्फ और सिर्फ एक बार आप कैलकुलेट कर लीजिए और अपने मोबाइल में अगर सेव कर लें या तो फिर पेपर पे लिख के रख लें, तो उसके बाद में आगे आने वाले बहुत समय तक आपको यहाँ पे वापस कभी भी राहुकाल के समय को लेके कोई कंफ्यूजन नहीं होने वाला।
फिर ये भी माना जाता है कि राहुकाल का समय जो होता है उसमें कोई शुभ और मांगलिक काम नहीं किए जाते। तो इस वीडियो में, यानी कि जो राहुकाल का वीडियो है, उसमें आपको ये भी समझाऊंगा कि ऐसे समय में, यानी कि राहुकाल के समय में क्या करना शुभ है। हर चीज़ अशुभ नहीं हो सकती। इस बात को वहाँ पे समझाने के लिए मैंने आपको उदाहरण भी दिए हैं और ये भी बताया कि क्या काम वहाँ पे शुभ रहेंगे। फिर बात आती है शुभ चौघड़िया मुहूर्त की, तो वो है सुबह के साढ़े दस बजे से लेके डेढ़ बजे तक। और वहीं पे पूर्व दिशा और दक्षिण दिशा में अगर आज के दिन आप यात्रा करते हैं तो आपके लिए शुभ साबित होगी, पर वहीं पे उत्तर दिशा में और वायव्य दिशा यानी कि नॉर्थ वेस्ट दिशा में अगर आप यात्रा करने वाले हैं तो गुड़ खाकर के अपनी यात्रा आरंभ कीजिएगा। ये दिशाशूल दोष का परिहार होगा। जो भी विघ्न आ सकते हैं, जो भी परेशानी आपको देखने को मिल सकती है, जो भी यहाँ पे खतरे हैं, वो सभी टल सकते हैं सिर्फ और सिर्फ दिशाशूल दोष के परिहार करने से। फिर बात आती है आज के दिन शुभ ग्रह योगों की। तो ऐसे में सूर्योदयकालीन कुंडली में आज के दिन संख्यादाम योग, कल्पद्रुम योग, केंद्रुम भंग योग, समयोग, शंख योग, विमल योग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का आपको साथ मिलने वाला है। अगर आप स्वयं की कुंडली दिखाना चाहते हैं, ये जानना चाहते हैं कि जो आपकी समस्या है उसके लिए समाधान क्या है, क्या कवच आपको पहनना चाहिए, किस देवी देवता की पूजा करनी चाहिए है, जो ग्रह दोष हैं आपकी कुंडली में उसके अनुसार आपको क्या दान करना चाहिए, क्या जाप करना चाहिए और वहीं पे कौन से रत्न धारण करने चाहिए, तो इन सभी की जानकारी और इसी के साथ में लिख करके आपको दे सकता हूं मैं कि कौन से समय आपके लिए शुभ है और कौन सा समय आपके लिए अशुभ है। ये सभी जानकारियां बहुत कम लोग होते हैं जो आपको दे पाते हैं। अगर ऐसे ही आप स्वयं की कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हैं या खुद आकर के मिलना चाहते हैं तो इन नंबर्स पे कॉल करके आप telephonic consultancy, video call consultancy और स्वयं आकर के अगर मिलना चाहते हैं, जैसे कि अभी हम आने वाले हैं मुंबई में, दिल्ली में, इंदौर में, अहमदाबाद में, तो वहाँ पे आप आकर के हमसे मिल सकते हैं और स्वयं बैठ करके हम बात कर सकते हैं आपकी कुंडली पर। तो आइए अब बात करते हैं कवच निर्माण की। जैसा कि आप सब जानते हैं, गुप्त नवरात्रि 30 जून से आरंभ होकर 8 जुलाई को बडली नवमी तक रहेगी। इस अवधि में हम लगातार आपके लिए कवच का निर्माण करने वाले हैं। आपकी जो समस्या है, आपकी कामना पूर्ति है, उसके लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है। तो यहाँ पे जो स्क्रीन पे आप नंबर्स देख रहे हैं, इस पे आप संपर्क कर सकते हैं, अपनी स्वयं के लिए जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारी टीम में जो मेंबर्स हैं, पंडितगण हैं, वो आपकी पूरी तरीके से सहायता करने की कोशिश करते हैं।
यदि आप अपनी जन्म कुंडली के अनुसार समस्या चाहते हैं तो उसके निवारण के लिए कवच निर्माण जो होने वाला है तो उस पर आपको अपने जन्म कुंडली की डिटेल्स देनी पड़ेगी और साथ ही में आपकी समस्या भी बतानी पड़ेगी कि क्या समस्या है। तो उसके अनुसार पूरा कुंडली विश्लेषण करने के बाद में हम आपको सिर्फ और सिर्फ उस समस्या के लिए नहीं बल्कि आपकी पूरी कुंडली के अनुसार कौन सा कवच आपके लिए सबसे बेस्ट होगा उसकी जानकारी देने में यहाँ पे कोशिश करेंगे। पर वर्तमान समय को देखते हुए कुछ कवच हैं जिनके बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूंगा। सबसे पहले आता है विवाह बाधा निवारण के लिए शिव गौरी कवच। कई बार उम्र होने के बाद भी विवाह न होने से मानसिक परेशानी बढ़ती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस घटता है, इंसान हर किसी से कुछ ना कुछ बातें सुनता रहता है। ऐसे में विवाह संबंधित समस्याओं के लिए शिव गौरी कवच धारण करना सबसे ज्यादा शुभ साबित होता है। वहीं पे दाम्पत्य जीवन सुखपूर्वक व्यतीत नहीं हो रहा है तब भी आप शिव गौरी कवच धारण कर सकते हैं और इस समस्या से राहत प्राप्त कर सकते हैं। फिर बात आती है शिक्षा के लिए सरस्वती कवच की। पहले से बच्चे पढ़ने में आनाकानी कर रहे हैं क्योंकि पढ़ने से ज्यादा खेल कूद में, टीवी देखने में, मोबाइल चलाने में मजा आ रहा है। तो कई बार बच्चा पढ़ाई दिन रात भी करता है पर रिजल्ट्स जो हैं वो उस चीज़ को पोर्ट्रे ही नहीं कर पाते। वो रिजल्ट्स जो आते हैं वो रिजल्ट्स की चीज़ बता ही नहीं पा रहे हैं कि बच्चा मेहनत कर रहा है। तो ऐसे में माँ बाप परेशान हैं। इन दोनों ही स्थिति में बच्चों को सरस्वती कवच धारण करवाना एक बहुत ही कारगर उपाय है। इससे भी बढ़ के अष्ट विनायक कवच अगर पहनाया जाए तो इससे भी ज्यादा आपको लाभ मिल सकता है। फिर बात आती है आंतरिक शक्तियों को जगाने के लिए कुंडलिनी शक्ति कवच की। योग के द्वारा, साधना के द्वारा साधक अलौकिक शक्तियां प्राप्त कर लेता है। ऐसी शक्तियां जिन्हें देखकर सामान्य लोग उसे अवतार मान बैठते हैं, कोई उसे महामानव, महापुरुष या कोई सिद्ध कहकर पूजने लगता है। ये शक्ति है कुंडलिनी शक्ति की। कुंडलिनी जागने पर ही ये सब शक्तियां आपको उपलब्ध होती हैं। कुंडलिनी जागरण में कुंडलिनी शक्ति कवच सहायक सिद्ध होता है। फिर बात आती है अष्टलक्ष्मी कवच की। जब लक्ष्मी को संपूर्णता से अपने जीवन में समाहित करने की बात आती है तो वहां पे अपने आप ही बात आती है अष्टलक्ष्मी कवच की। अष्टलक्ष्मी यानी कि धन लक्ष्मी, यश लक्ष्मी, आयु लक्ष्मी, वाहन लक्ष्मी, स्थिर लक्ष्मी, ग्रह लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी और भवन लक्ष्मी। यदि आप भी लक्ष्मी प्राप्ति का प्रयास बहुत करते हैं लेकिन हमेशा कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, तो ऐसे में अष्टलक्ष्मी कवच धारण करना आपके जीवन को संपूर्ण ऐश्वर्यमय बना सकता है।
हमेशा याद रखिएगा, जो कवच निर्माण होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होते हैं। तो ऐसे में कवच निर्माण करवाने के लिए आपको स्वयं का नाम, अगर शादीशुदा है तो पति का नाम, अगर अविवाहित हैं तो माता-पिता का नाम, अपना गोत्र और बाकी डिटेल्स देनी होती है, तभी जाकर के कवच सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बन पाता है। हमेशा ध्यान रखिएगा, जिस तरीके से पूजा करने से पहले आहुति दी जाती है, संकल्प लिया जाता है, तो उसी तरीके से यहाँ पे पंडितगण भी आपके लिए संकल्प लेते हैं कि ये जो पूजा है, ये जो जाप है, ये जो कवच बनाया जा रहा है, ये इनके निमित्त बनाया जा रहा है, इस उद्देश्य से बनाया जा रहा है, तभी जाकर के वो कवच सिद्ध हो सकता है और आपके लिए कारगर बन सकता है। हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल बदला नहीं जा सकता, लेकिन आने वाला कल हमेशा आपके स्वयं के हाथों में है। तो आइए अब बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि के लिए राशि भाव से पंचम भाव यानी फिफ्थ हाउस में चंद्रमा स्थित है। वहीं पे क्षेम तारा का साथ मिल जाना अष्टक वर्ग में 35 डॉट्स शानदार सफलता देने की यहाँ पे स्थिति बनाता है। आप यहाँ पे मान सकते हैं कि आपको 70% तक सपोर्ट मिलने वाला है। ऐसे में मन में अशांति जरूर रह सकती है, जो काम कर रहे हैं उसमें विघ्न जरूर महसूस हो सकता है, पर ऐसा आज के दिन आपके साथ में बाहर निकलने के रास्ते, रिलीफ के रास्ते ज्यादा दिखने को मिलेंगे। आज क्योंकि क्षेम तारा का भी साथ मिल रहा है, अष्टक वर्ग में शानदार 35 डॉट हैं, तो ऐसे में आप मान सकते हैं कि जो काम पे आप निकलने वाले हैं, जो आप ऑफिस निकलने वाले हैं, तो वहाँ पे कार्यभार बहुत ज़्यादा कम होगा और जो काम आपके पास में है उसे भी बहुत सफलतापूर्वक आप पूरा करने में यहाँ पे दिखाई देने वाले हैं। ऐसे में अप्रिसिएशन भी आपको मिलेगा, आसपास के लोगों से सपोर्ट भी पूरा आज के दिन मिलने वाला है। यात्रा जो भी करने वाले हैं वहाँ पे बस इतना सा मैं आपको सावधान करना चाहूँगा कि अगर कोई मीटिंग के लिए निकल रहे हैं, कोई इंपॉर्टेंट ट्रैवल के लिए निकल रहे हैं, तो ऐसे में अपने आसपास में जो चीज़ें हैं उसको सही तरीके से चेक कर लीजिएगा, डबल चेक करके फिर अपनी यात्रा आरंभ कीजिएगा। कहीं ऐसा ना हो कि यात्रा के बीच में से फिर से लौट करके आपको आना पड़े। घर परिवार को लेकर के यहाँ पे कोई परेशानियाँ देखने को नहीं मिलेगी, पर हेल्थ वाइज थोड़ा अपने आप पर ज़्यादा सावधान रहें। अपने आप की हेल्थ को लेकर के, अपने खाने पीने को लेकर के यहाँ पे सावधानी आपको बरतने की ज़रूर नज़र देखने को मिलेगी। फिजूल खर्ची को लेकर के थोड़ा संभल करके रहिएगा, बिना बात के दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए मत खर्चिएगा। खुद के लिए अगर कोई चीज़ ज़रूरी है, कोई आपका काम बिना किसी चीज़ के पूरा नहीं हो सकता तो उस पर खर्च करना समझ में आता है। बिना बात के दूसरों को इम्प्रेस करने के चक्कर में यहाँ पे खुद के ऊपर फाइनेंशियल डेट लाने की कोशिश मत कीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे आज के दिन कमाने के बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इन्वेस्टमेंट के लिए आज बात करना या तो फिर फाइनलाइजेशन की तरफ आगे बढ़ना, उसके लिए ज़रूर बेहतर चीज़ आपको देखने को मिलेगी। पर डील फाइनलाइज करना या तो फिर पेमेंट्स करना, इसके लिए कल सुबह तक के लिए आपको इंतज़ार ज़रूर करना पड़ेगा।
शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो वृषभ राशि के लिए फोर्थ हाउस का चंद्रमा है जो मेंटली परेशान ज़्यादा करता है, नेगेटिव स्थिति ज़्यादा देता है। वहीं पे जन्म तारा का साथ मिल जाना इसमें, इसके अंदर नेगेटिविटी और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो यहाँ पे राहत की सांस लेने के लिए आप बोल सकते हैं कि अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स के कारण आपको 33% तक सपोर्ट फिर भी मिल पाएगा। ऐसे में कहीं पे भी मन ना लगना, काम कर रहे हैं पर उसमें डिप्रेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जो काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उसके फल वापस ना मिलना, उसका रिवॉर्ड वापस ना मिलने से काम छोड़ देने की इच्छा आज के दिन प्रबल आपके अंदर देखने को मिलने वाली है। और घर परिवार भी चाह करके भी आपको सपोर्ट नहीं कर पाएंगे और ना ही आपकी इस मानसिक स्थिति को समझने में सफल रहेंगे। हेल्थ वाइज भी छाती में दर्द और पेट के दर्द से आपको परेशान होना पड़ सकता है और ऐसे में ना ही नींद पूरी होगी और घर परिवार का सपोर्ट मिलने के बावजूद आप हर किसी के ऊपर गुस्सा होते हुए या तो फिर इरिटेट होकर के वापस अपना जवाब देंगे यहाँ पे, जिससे घर के अंदर एनवायरनमेंट जो है वो थोड़ा ख़राब होता हुआ नज़र आ सकता है। पर क्योंकि 33% सपोर्ट है, इसके कारण आप बोल सकते हैं कि अपने आप को कंट्रोल करने में कुछ हद तक आप सफल भी ज़रूर होंगे। ऐसे में आज के दिन कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से हमें बचना है। खास तौर पे कोई दोस्त आ गया, कोई रिलेटिव आ गया, आपसे पैसे मांगता है, छोटी सी मदद ही मांगता है, तो ऐसे में अगर रुपए आप देने वाले हैं तो ये मान करके चलिएगा कि ये रुपए वापस अपना रास्ता आप तक तो बिल्कुल भी नहीं खोजने वाले हैं। ऐसे समय में शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए थर्ड हाउस का चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स, जो ओवरऑल सिचुएशन को आपके लिए यहाँ पे बना देते हैं 100% पॉजिटिव। पर ध्यान रखिएगा कि सिंह राशि का चंद्रमा आज सिर्फ और सिर्फ शाम के 5 बजे तक है, उसके बाद में फोर्थ हाउस का चंद्रमा होने वाला है जहां पे नेगेटिविटी फेस करने को मिलेगी। तो ऐसे में कोई भी डीलिंग आप कर रहे हैं, कोई भी इन्वेस्टमेंट्स आप कर रहे हैं, तो सुबह के समय में किए हुए इन्वेस्टमेंट्स आपके लिए शुभ साबित होंगे। ऐसे में चाहे आप अपनी फैक्ट्री की बात कीजिए, अपनी ऑर्गेनाइजेशन की बात कीजिए, अपने ऑफिस की बात कीजिए, सफलता आज के दिन आपको ज़रूर मिलेगी, बस मेहनत आपसे ज़्यादा डिमांड की जाएगी। थोड़ा पेशेंस रखना है आसपास के लोगों को अट्रैक्ट करने में और वहीं पे इम्प्रेस करने में आप सफल ज़रूर होंगे। शत्रुओं से थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत यहाँ पे ज़रूर देखने को मिलेगी कि आसपास के लोग आपके लिए गड्ढे खोदते हुए नज़र आ सकते हैं। आपके विरोधी जो हैं वो आपको परेशान करने की कोशिश कर सकते हैं, पर ये सारी जो उनकी मेहनत है, आपके शत्रुओं की जो मेहनत है आपको गिराने की, ये सिर्फ और सिर्फ विफल देखने को मिलने वाली है शाम तक। और शाम के बाद में हाइपर एक्टिव होने के कारण उनकी जो प्लानिंग है वो सक्सेस की तरफ आगे बढ़ सकती है और आपके लिए परेशानियां खड़ी कर सकती हैं। तो ऐसे में अपने आप को ज़्यादा सावधान रखने की यहाँ पे ज़रूरत आपके लिए बन रही है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो सेकंड हाउस का चंद्रमा है विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स, जो ओवरऑल सिचुएशन को 45% तक सपोर्ट में खड़ा करते हैं। तो ऐसे में मेंटली डिससेटिस्फैक्शन महसूस होना, अच्छे से अच्छे काम करने के बाद में भी उस चीज़ का रिवॉर्ड ना मिलना, उसका फल ना मिलना, इससे हताश हो सकते हैं। चाहे बिजनेसमैन की बात करें या तो फिर नौकरी करने वाले की बात करें, दोनों ही तरफ से आज के दिन मेहनत ज़्यादा करते हुए नजर आएंगे, पर उस मेहनत का फल जो है वो आज नहीं मिल पाएगा। इसके लिए शाम तक का इंतजार करना पड़ेगा, मेहनत से मन नहीं चुराना है। ऐसे में आज महिलाओं से खास तौर पे, चाहे ऑफिस की महिलाएं हैं, घर के अंदर महिलाएं हैं या फिर राह चलती महिला कोई भी है, तो उनसे अपमानित होने की यहाँ पे स्थिति और ज़्यादा प्रबल बन रही है। आप क्या बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उस चीज़ को सोच समझ करके, आसपास देख करके फिर कीजिएगा जो भी आप कर रहे हैं, वरना आपके लिए परेशानियां ज़्यादा खड़ी हो सकती है। आपकी इमेज को यहाँ पे खतरा ज़्यादा है। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लिए राशि भाव में ही चंद्रमा का होना, संपत तारा का साथ भी मिल जाना और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स, ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिविटी के बना रहे हैं। ऐसे में धन संबंधित आपको लाभ देखने को मिल सकता है। बड़े-बड़े लोगों से मिलना, उनके साथ में उनका इन्फ्लुएंस पाना, ये आपको देखने को मिल सकता है। और ख़ास तौर पे घर के अंदर जो बुजुर्ग हैं उनके साथ में बैठ करके अपनी कोई बात शेयर करते हैं, अपनी कोई परेशानी शेयर करते हैं, तो उनका एक्सपीरियंस, उनके कनेक्शंस वो इस्तेमाल होकर के आपके लिए यहाँ पे राह बहुत ज़्यादा आसानी से आगे बन सकती है। आज ऐसे ही समय में जो भी लोग ज्योतिषी सीख रहे हैं, टैरो कार्ड रीडिंग सीख रहे हैं, प्राणिक हीलिंग सीख रहे हैं, ऑकल्ट साइंसेज कोई भी सीखने की कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी यहाँ पे स्थिति बन रही है, सक्सेसफुल स्थिति बन रही है। जो भी पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिटिकल फिगर्स हैं या तो फिर इन्फ्लुएंसर्स हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनके लिए भी यहाँ पे सफलता के योग बहुत बन रहे हैं। ऐसे में मित्रों से बहुत ही ज़्यादा अच्छा सपोर्ट मिलना, उनके थ्रू आपका प्रमोशन होना, ये चीज़ें देखने को मिल सकती है। और हेल्थ वाइज कोई समस्या देखने को नहीं मिलेगी। ऐसे समय में खास तौर पे अगर आप कोई यात्रा प्लान कर रहे हैं, चाहे शॉर्ट यात्रा है, कोई शॉर्ट ट्रैवल है या कोई लॉन्ग ट्रैवल आप प्लान कर रहे हैं, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा समय है बुकिंग करने के लिए। ये ध्यान रखिएगा शाम के पाँच बजे से पहले। उसके बाद में कन्या राशि का चंद्रमा होने के बाद में आपके लिए थोड़ी परेशानियां बढ़ सकती है। ज़्यादा नहीं बोलूँगा पर थोड़ी समस्याएं तो ज़रूर बढ़ने वाली हैं। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा का होना ये नेगेटिव स्थिति बनाता है। पर एक बार सुनिएगा कि मित्र तारा का साथ भी मिल जाना और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स में मिल जाना, दोपहर के पाँच बजे तक आपके लिए जो समय है इसको नेगेटिव बना रहा है। आपको यहाँ पे लगभग 67% सपोर्ट मिलता है। पर शाम के या तो फिर दोपहर के पाँच बजे के बाद में ये आपके राशि भाव में चंद्रमा आ जाएगा और ऐसे में मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स 100% पॉजिटिविटी आपको देने का काम करेंगे। तो ऐसे में सुबह के समय में मानसिक और शारीरिक परेशानियाँ देखना, बहुत ही ज़्यादा एनर्जी में कमी देखना, हाथ पैरों के अंदर कप कपाहट होना या तो फिर दर्द होना, नर्व्स के अंदर परेशानी होना, ये देखने को मिल सकता है। घर परिवार वालों के साथ में किसी बात को लेकर के कोई कहा सुनी हो सकती है, बहस हो सकती है, पर ये सभी चीज़ें जो है ये शाम के पाँच बजे के बाद में अपने आप पॉजिटिव स्थिति में आ जाएगी। जो प्रॉब्लम्स चल रही थी उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिल जाएगा। ये बोला जा सकता है कि एकदम टर्न अराउंड ही आपके लिए हो जाए। ये चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली है। जो भी कमाने के लिए आज के दिन बाहर निकल रहे हैं, सुबह के समय में परेशानियां थोड़ी आ सकती हैं, पर ऐसा नहीं बोलेंगे कि लॉसेज आपको उठाने पड़े। थोड़ी बहुत स्ट्रगल ज़्यादा रह सकती है जो आप इजीली काम कर पाते थे आज से पहले। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे कोई इंसान 10 किलो आराम से उठा लेता है, आज के दिन 10 किलो उठाने में थोड़ी परेशानी ज़रूर हो सकती है, पर ऐसा नहीं है कि 10 किलो उठा ना पाए। ऐसे ही आज के दिन जो भी काम करने के लिए बाहर निकल रहे हैं, नौकरी पे बाहर निकल रहे हैं, कमाने के लिए बाहर निकल रहे हैं, उन सभी के लिए परेशानियां थोड़ी ज़्यादा है, स्ट्रगल थोड़ी ज़्यादा है, पर जो आपका काम है वो आप ज़रूर बखूबी अच्छे तौर पे अपना कंप्लीट कर पाएंगे, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। शुभ रंग आज के लिए रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं तुला राशि की, तो तुला राशि के लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पे सेवेंटी परसेंट तक पॉजिटिव बन जाती है, जिसके कारण निवेश में लाभ मिलना, जो भी कमाने के लिए बाहर निकल रहे हैं उनके लिए भी लाभकारी दिन रहने वाला है, खासतौर पे जो भी फील्ड्स में जाने वाले हैं, मार्केटिंग का काम करते हैं, बिजनेस प्रपोजल्स देने के लिए बाहर जाने वाले हैं या अपना बिजनेस आइडिया पिच करने के लिए कोई मीटिंग में जाने वाले हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा शानदार हो सकता है। आज कैश प्रॉफिट भी आपको मिल सकता है। ऐसे ही समय में घर परिवार में या फिर घर के बाहर किसी इंसान से कोई विवाद था, कोई गुस्सा था या तो फिर कोई मतभेद था, तो वो मतभेद सुलझाने में आज के दिन आप सफल रहेंगे। फिर चाहे वो सामने वाला शत्रु ही क्यों ना हो, उससे भी प्यार से बात करके आप अपनी बात मनवा ही लेंगे। ऐसे में आज जो भी लोग लिक्विड का काम करते हैं, चाहे बॉटलिंग प्लांट है, लिकर बनाने का काम है या फिर परफ्यूमरी का काम है, ऐसे समय में रेस्टोरेंट्स के अंदर या तो फिर कैफ़ेज़ के अंदर जो कॉफ़ी बनाते हैं, चाय बनाते हैं, उनके लिए भी आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा बन सकता है। ऐसे में सुख सुविधाएं आपको पूरी मिलेगी, अच्छा खाने पीने को मिलेगा और जो भी यात्रा करने वाले हैं वो यात्रा आपके लिए शुभ साबित ज़रूर होंगी। आज शुभ रंग रहेगा आपके लिए खाकी कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो वृश्चिक राशि के लिए टेंथ हाउस का चंद्रमा है जो पॉजिटिव माना गया है। क्षेम तारा का साथ मिलना, अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स मिलना, यह अपने आप में बखूबी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा दिन बना रहे हैं, 100% पॉजिटिविटी का दिन बना रहे हैं। तो ऐसे में अभिष्ट सिद्धि प्राप्त होना, जो भी काम करते हैं उसमें सफलता मिलना, जो काम कर रहे हैं उसके अंदर सेटिस्फैक्शन मिलना, ये बोला जा सकता है। व्यापारियों के लिए और नौकरी करने वालों के लिए भी आज के दिन सफलता का माना जा सकता है। जो आप मान करके चले हैं, जो आप सोच करके आज घर से बाहर निकले हैं कि ये काम मेरा हो जाना चाहिए, इतने रुपए मैं कमा लेना चाहिए हूँ, या तो फिर ये जो मेरी डीलिंग है ये पूरी हो जानी चाहिए है। जो मीटिंग आप करने वाले हैं तो वो हर चीज़ जो भी काम से रिलेटेड है आपकी, जो आप सोच करके बाहर जाएंगे वो आप आज के दिन ज़रूर हासिल करके फिर ही घर लौटेंगे। स्वास्थ्य के अंदर भी बोला जा सकता है कि कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी और ऐसे ही समय में अच्छे बड़े लोगों से या तो फिर इंटेलिजेंट लोगों से बोलिए, कोई बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल इंसान है उससे बोलिए, आपका संपर्क यहाँ पे बन सकता है और इस संपर्क से, इस कम्युनिकेशन से आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिल सकता है। चाहे आप बात कीजिए कि आपके खुद के इंटेलेक्चुअल लेवल के बढ़ने की या तो फिर जो आपका अटका हुआ काम है उसके निकलने की, यहाँ पे आपको मदद ज़रूर मिल सकती है। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं धनु राशि की, तो धनु राशि के लिए नाइन्थ हाउस का चंद्रमा है, वहीं पे साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स। ओवरऑल सेवेंटी परसेंट का यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है, पर आज के दिन डरा हुआ महसूस होना, खास तौर पे गवर्नमेंट फाइन के कारण या तो फिर गवर्नमेंट का कोई नोटिस आया जिसका आपने समय पर आंसर नहीं दिया हो, तो इसके कारण परेशानियां ज़्यादा बढ़ सकती है। एक डर का माहौल आपके लिए बन सकता है और ऐसे डर के माहौल में फेलियर्स मिलने की स्थिति आपके लिए ज़्यादा बनने वाली है। मान सम्मान में भी कमी देखने को मिलेगी और ऐसे में खास तौर पे बोला जाता है विनाश काले विपरीत बुद्धि। जब किसी का विनाश पास में होता है तो उसकी बुद्धि भी गलत तरीके से चलती है। तो ऐसे में बोला जा सकता है कि खराब समय में स्वयं के लिए और ज्यादा कैसे खराब कर सकते हैं आप, आपकी बुद्धि उस तरफ चलेगी। अनचाहे या तो फिर ना चाहते हुए भी आपके हाथों से ऐसे काम हो सकते हैं जिसके कारण आपकी इमेज और ज़्यादा खराब हो जाए। आज ऐसे समय में शॉपिंग करने से, फिजूल खर्ची करने से, आसपास के लोगों को इन्फ्लुएंस करने से आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है, सम्मान में कमी देखने को मिल सकती है, आसपास के लोगों से झगड़ा होना या घर वालों के साथ में किसी बात को लेके बहुत बड़ी बहस हो जाना, ये देखने को मिल सकता है। पर जो भी व्यवसायी लोग हैं, बिजनेसमैन हैं, उनको थोड़ा अपने आप को काम रखने की ज़रूरत है, पीसफुल रखने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे सेवेंटी परसेंट जो सपोर्ट मिल रहा है वो यही है कि इसका इस्तेमाल करना है। इसका इस्तेमाल करके काफ़ी हद तक आप अपने लिए सिचुएशन को फेवरेबल कर सकते हैं या बैलेंस में कर सकते हैं, ताकि आपको परेशानियां ना देखनी पड़े, जो नुकसान है उससे बच जाए। पर जो स्ट्रगल है, जो परेशानियां हैं, वो फेस ज़रूर करनी पड़ेंगी। आप उससे बाहर निकलने के रास्ते या फिर उसको टालने के रास्ते यहाँ पे देख सकते हैं। पर ये सारी जो समस्याएं हैं ये सिर्फ और सिर्फ शाम के पाँच बजे तक ही देखने को मिलेंगी। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं मकर राशि की।
तो मकर राशि के लिए एट्थ हाउस का चंद्रमा है जो नेगेटिव माना जाता है। मैं बार बार आपको बताता हूँ, फोर्थ हाउस, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस, यहाँ का जो चंद्रमा होता है यह आपके लिए नेगेटिव है। तो ऐसे में अगर मकर राशि की ही बात करते हैं तो आपके लिए मेष राशि का चंद्रमा, सिंह राशि का चंद्रमा और धनु राशि का चंद्रमा नेगेटिव होता है। पर वहीं पे वध तारा का साथ मिल जाने से नेगेटिविटी में और ज़्यादा उछाल देखने को मिलेगा। पर अष्टक वर्ग में 31 डॉट्स होने से आपको कुछ हद तक यहाँ पे प्रोटेक्शन मिल सकती है, सपोर्ट मिल सकता है। तो ऐसे में आज के दिन लोगों से रूखा व्यवहार मिलना, कहीं मीटिंग पे जा रहे थे, कोई बहुत ही अच्छा दोस्त है जिसके साथ में जा रहे थे और अचानक से उनका बर्ताव चेंज हो जाए आपको लेकर के, या उनकी जो सोच थी उसके बदलने से आपको यहाँ पे खतरा बन सकता है। झगड़ा होने की स्थिति ज़्यादा बन जाती है, चिंता बहुत ज़्यादा होती है और यहाँ पे बोला जाता है जैसे कि अनहोनी घटनाएं जो कि आप सोच नहीं सकते थे, जो नॉर्मली कभी नहीं होती है, आउट ऑफ द ब्लू कोई चीज़ों का होना यह आपके साथ में देखने को मिल सकता है। ऐसे में पीड़ादायक दिन बोलिए इसको, या तो फिर आसपास के लोगों से बहुत ही ज़्यादा प्रताड़ित होना पड़े, ऐसा दिन आपके लिए बन सकता है। और ऐसे में सिर्फ और सिर्फ 33% सपोर्ट का मिलना भी बहुत कम साबित होगा। ऐसे में बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आज के दिन 5 बजे तक शाम के आपको ये नेगेटिविटी फेस करने को मिल सकती है, पर उसके बाद में कुछ राहत भी आपको देखने को ज़रूर मिलेगी। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए ऑफ वाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लिए सेवेंथ हाउस का चंद्रमा होना, वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स, यह आपके लिए 70% आज का दिन पॉजिटिव बनाने का काम करते हैं। तो आज जो भी बिजनेसमैन है या जो नौकरी करते हैं, दोनों ही तरफ, दोनों ही लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन है, बहुत ही ज़्यादा लाभकारी दिन है। जो आप काम करना चाहते थे, जो आप कमाना चाहते थे, उसके लिए रास्ता आपके लिए सामने खुला है। बस बात यही है कि उस रास्ते पे चलने के लिए क्या आज आप तैयार हैं या नहीं। स्वास्थ्य को लेकर के भी कुछ परेशानियां ज़रूर देखने को मिल सकती है। छोटी मोटी समस्याएं यहाँ पे बोलेंगे, ज़्यादा बड़ी समस्याएं नहीं होगी, पर सुख सुविधाओं में कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। वाहन का सुख पूरा मिलेगा, दाम्पत्य सुख पूरा मिलेगा। परिवार से आज के दिन सपोर्ट मिलने की बात कीजिए, या फिर उनसे मेंटल लेवल पे पिताजी से घर के अंदर कोई बात करना चाहते हैं, अपनी कोई प्रॉब्लम उनके साथ में शेयर करना चाहते हैं, तो बहुत ही प्यार से आपसे बात होगी और जो आपकी समस्या है उसको सुलझाने का पूरा यहाँ पे कोशिश किया जाएगा। पर ध्यान रखिएगा, शाम के 5 बजे के बाद में एट्थ हाउस का चंद्रमा होने के कारण आपके लिए समस्याएं बढ़ सकती हैं। ऐसे में सुबह सुबह के समय में जो भी परेशानी है उसको सॉल्व कर लीजिए और उसके बाद में अपने दिन को बहुत आराम से निकालने की कोशिश कीजिएगा। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए लेमन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9।
अब बात करते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लिए राशि भाव से सिक्स हाउस का चंद्रमा होना, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स का होना, ये अपने आप में 100% दिन को पॉजिटिव बना रहा है। स्वास्थ्य के अंदर रोड टू रिकवरी जिसे बोला जाता है, या तो फिर अगर कोई परेशानी चल रही थी तो अब उसे बाहर निकल करके आगे बढ़ने की सिचुएशन आपके लिए यहाँ पे बन रही है। अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी कमाने की। ऐसे में दोस्तों की सहायता बोलिए, अपने कलीग्स की सहायता बोलिए, या तो फिर राह चलते किसी इंसान से कोई टिप मिलने से आपको यहाँ पे फ़ायदा ज़रूर हो सकता है। आज यंगस्टर्स जो हैं वो अट्रैक्शन में आकर के सामने वालों से बात करने की कोशिश करेंगे, सामने वालों को अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे और काफ़ी हद तक उसमें सफल भी सिद्ध होंगे। घर में आराम करने से अपने आप का समय आज के दिन बर्बाद मत कीजिएगा। अगर हो सकता है एनर्जी में कमी लग रही है या किसी चीज़ को लेकर के घबराए हुए हैं तो बाहर जाके उस चीज़ को हेड ऑन फेस करने से आपको फ़ायदा ज़रूर मिल सकता है। पर बात ध्यान रखिएगा, ये सिचुएशन जो है अगर इससे पीछे हटेंगे, बैकफुट पे आएंगे, आप आगे ऑफेंसिव पोजीशन में अगर नहीं लेते हैं तो आज के दिन आसपास के लोग आप पे हावी हो सकते हैं। तो कहीं पे भी कैसी भी सिचुएशन हो, आज के दिन आपको ऑफेंसिव बन के आगे बढ़ने की ज़रूरत है। कोई भी चीज़ हो उसे हेड ऑन आप यहाँ पे फेस कीजिएगा। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि कुंडली में बनने वाले दस दोष कौन से हैं और उनके उपाय कौन से हैं। तो ज्योतिष के कई महायोग हैं जो व्यक्ति को जीवन को ऊंचाइयों पर पहुंचा देते हैं और कई दुर्योग भी हैं जो व्यक्ति की भरपूर मेहनत को सफल नहीं होने देते। समय पर उन्हीं को जानकर आप उचित उपाय कर सकते हैं या करने का प्रयास स्वयं के लिए कर सकते हैं। सबसे पहले दोष जो आता है वो है बालारिष्ट दोष। जब चंद्रमा लगन से छठे, आठवें और बारहवें भाव में कमजोर स्थिति में और क्रूर ग्रहों के प्रभाव में हो तो बालारिष्ट दोष होता है। चंद्रमा की एक कमजोर और पीड़ित स्थिति बचपन में आयु के लिए शुभ नहीं होती और ऐसे जातक को उसकी माता को बचपन में ही बहुत कष्टों से गुजरना पड़ता है, क्योंकि सौम्य ग्रहों पर अशुभ प्रभाव शुभता को कम करते हैं। तो इसके लिए उपाय आप क्या कर सकते हैं? सबसे पहले दुर्गा मां की नियमित रूप से आराधना करें, जिससे जातक के जीवन में आए दुर्भाग्य के क्षण टल सकते हैं। और दूसरा उपाय, महामृत्युंजय का पाठ और रुद्राभिषेक करें। फिर दूसरे दोष की बात करते हुए हम बात करेंगे पाप कर्तरी दोष की। जब लग्न या किसी शुभ ग्रह के दोनों ओर पाप ग्रह हो तो पाप कर्तरी दोष बनता है, जिससे जातक का जीवन संघर्ष में हो जाता है, स्ट्रगल से बन जाता है। जिस तरह से गर्दन पर कैंची रख दी जाती है, ये योग उसी तरह काम करने वाला है। जिस भाव में ये योग बनता है उस भाव से जुड़े फलों में असफलता प्राप्त होती है और जातक खुद को किसी बंधन में कैद समझता है और चाहकर भी बाहर निकलने से डरता है। कभी खुद को कभी नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है और अपनी जिंदगी को ही दोष देने लगता है।
उपाय के तौर पे आप यहाँ पे पालतू जानवर को घर में रखें और नियमित रूप से देखभाल करें। दूसरा उपाय, हनुमान जी की नियमित रूप से आराधना करें। और तीसरा उपाय, सूर्य गायत्री मंत्र का जाप करें। तीसरा दोष दैन्य दोष। शुभ भावों के स्वामी यानी कि प्रथम, चतुर्थ, पंचम, नवम, दशम, अशुभ भावों के स्वामियों यानी कि तृतीय, षष्ठ, अष्टम और द्वादश, इनके साथ राशि परिवर्तन करें तो यह दैन्य योग होता है। ऐसे में सभी कुछ होते हुए भी उसका शुभ फल प्राप्त नहीं हो पाता। जातक के जीवन में संघर्ष और असफलता हमेशा देखने को मिलती है, हमेशा उनका पीछा करती है। तो ऐसे में उपाय के तौर पे महामृत्युंजय मंत्रों का सवा लाख जाप आप कर सकते हैं। धार्मिक स्थानों की सफाई करें और अपना योगदान दें। तीसरा उपाय, जरूरतमंद व दिव्यांग की सेवा करें। फिर चतुर्थ जो दोष बनता है वो केंद्रम दोष बनता है। चंद्रमा के साथ या चंद्रमा के दोनों ओर कोई ग्रह ना हो तो यह योग बनता है, पर कई कारणों से यह योग भंग भी हो जाता है। यह योग चंद्रमा से बनता है जो मन का कारक है, जिसे जातक के मन में शांति नहीं रहती और वो अकेलापन, अलगाव ये सब महसूस करता है और मानसिक रूप में अशांत रहना और धन की कमी से तनाव के साथ अवसाद से भी ग्रसित रहता है। यह योग भंग ना हो तो इस योग को दरिद्र और शकट योग भी कहते हैं। उपाय के तौर पे जातक को जरूरतमंद बच्चों को मुफ्त में शिक्षा देनी चाहिए। प्रत्येक शुक्रवार को कनक धारा स्तोत्र का विधि विधान के अनुसार पाठ करना चाहिए और कन्या को भोजन खिलाना चाहिए। फिर पांचवा यहाँ पे जो दोष बनता है वो है केंद्राधिपति दोष। जब शुभ भावों में यानी कि केंद्र एक, चार, सात और दस यानी कि प्रथम, चतुर्थ, सप्तम और दशम भाव के अधिपति शुभ ग्रह हो तो यह दोष बनता है। केंद्र भाव कुंडली के आधार होते हैं और यही भाव जीवन में लड़ने की शक्ति देते हैं। लग्न के स्वामी जब मिथुन, कन्या, धनु या मीन हो तो केंद्र भावों में शुभ ग्रहों का स्वामित्व होता है। अगर लग्न में मिथुन कन्या राशि हो तो गुरु से दोष बनता है और लग्न में धनु और मीन राशि हो तो बुध से दोष बनता है। जब गुरु की दशा आती है तब जातक खुद को बंधन में बंधा महसूस करता है। व्यापार और शिक्षा में रुकावट देखने को मिलती है। बुध की दशा में जातक को व्यापार में और शिक्षा में मन चाहे अवसर प्राप्त नहीं होते और बातचीत में भी असफलता महसूस होती है।
तो ऐसे में उपाय ज़रूर होगा और उपाय यहाँ पे ये चीज़ है कि नियमित रूप से विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ आपको करना चाहिए है। हर सुबह मंदिर या किसी धर्म स्थान में जाकर अपनी सेवा देनी चाहिए। गाय और ब्राह्मण को भोजन खिलाना चाहिए। आपकी जन्म कुंडली में बनने वाले 10 दोष और उनके उपाय से बचे हुए 5 दोष जो हैं उनके उपाय कल के एपिसोड में मैं आपको बतलाऊंगा, क्योंकि आप सब ने ये चीज़ बोली है कि आपकी कुंडली के अनुसार कौन से राजयोग होते हैं, राजयोग की आपको पूरी जानकारी चाहिए है और राजयोग के लिए क्या आप उपाय कर सकते हैं, अगर दुर्योग है कुंडली में तो उसके लिए क्या उपाय कर सकते हैं। तो ये सीरीज़ उसी को ध्यान में रखते हुए मैं बना रहा हूँ। हमेशा की तरह यही प्रार्थना करता हूँ कि आप और आपका परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बूढ़ों का साथ और आशीर्वाद हमेशा आपके साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।